प्रीवियस लेक्चर में हमने डिस्कस किया number system और उसकी four types, binary number system, octal number system, decimal number system and hexadecimal number system. अब हम इस लेक्चर में कन्वर्जन डिस्कस करेंगे binary to octal, decimal, then hexa to octal and decimal. ये सारी टाइप्स हम इनकी सारी कन्वर्जन हम जो इनकी है वो डिस्कस करेंगे आज की वीडियो में। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे conversion from binary to octal. Mean हमने binary number से octal की तरह कन्वर्ट करना है। सो convert करने के लिए क्या आपके पास होगा, कन्वर्ट octal करना है जब हमने, अब octal में हमारे पास कितने नंबर होते हैं, एट। एट को हम लिख सकते हैं two raise to power three. अब जितनी हमारे पास पावर होगी उतने ही हमने क्या बनाने होंगे कॉलम, और जितने नंबर होंगे उतनी रोज बनानी होंगी। सो octal टेबल ड्राइव करने का मेथड क्या है कि आपके पास जितने ये नंबर होते हैं उसको टू पे डिवाइड किया, टू को एट को टू पे डिवाइड किया, क्या है four, two four the eight. So क्या करेंगे, सबसे पहले फोर जीरो लिखेंगे और उसके बाद वन लिखेंगे, फिर फोर को टू पे डिवाइड करेंगे, टू टू द फोर. सो क्या करेंगे हम सेकंड कॉलम में टू टाइम जीरो लिखेंगे, two time one zero one. इसी तरह अगर टू को टू पे डिवाइड किया या वन, एक दफ़ा जीरो फिर one zero one zero one zero one, ये आपके पास आ गया octal टेबल। अब binary को जब octal में कन्वर्ट करना है तो हम इस टेबल को यूज करते हुए कन्वर्ट करेंगे। आपके पास क्या है नंबर वन जीरो वन जीरो। अब क्योंकि octal है टेबल तो इसमें आप देखें थ्री है हमारे पास कॉलम। सो हमारे पास जो ये नंबर का सेट होगा ये थ्री बनाना होगा हमने। सो ये देखें आप, ये थ्री है, जीरो वन जीरो थ्री का सेट ये, और एक ये वन अकेला है। अब इस ये इसको भी हमने थ्री का सेट बनाना है तो हम कैसे बनाएंगे, वन के आगे दो जीरो लगा लेंगे, क्योंकि हमने पढ़ा है कि अगर आप लोग किसी नंबर के आगे जीरो लगा दें तो उसकी कोई वैल्यू नहीं होती, लेकिन अगर वो जीरो आप नंबर के बैक साइड पर लगाएं जैसे ये है तो इसकी वैल्यू होती है। सो क्या होगा, आप इसको जीरो जीरो लगा देंगे। सो आपके पास ये थ्री थ्री के सेट बन गए। अब आप देख सकते हैं जीरो वन जीरो कहाँ पे लाई कर रहा है, जीरो वन जीरो टू रो पे। सो जीरो वन जीरो की जगह पे हम लिख सकते हैं टू, और जीरो जीरो वन हमारे पास है वन रो, सो उसकी जगह पे हमने वन। सो ये हमारे पास binary to octal convert हो गया। इसी तरह इसी टेबल को यूज करते हुए हम देखेंगे decimal to octal. Table octal वाला ही यूज करेंगे। अब आपके पास यहाँ पे है one one zero, zero one zero, one one zero और इसी तरह ये नंबर है। यहाँ पे ये जीरो नहीं था। अब आप देख सकते हैं यहाँ पे आप तीन तीन के सेट बना लिए, तीन का ये, तीन का ये, तीन का ये।
और यहाँ पे decimal, तो decimal से आप जो है राइट साइड पे नंबर उनका भी तीन तीन का सेट सेपरेट बनाएंगे। तो ये तो आपके पास तीन का सेट बन गया। जब भी आपने decimal के जो है राइट साइड पे नंबर्स का सेट बनाना तो उनको आपने लेफ्ट टू राइट काउंट करना है, और इस साइड पे जो बनाना है उसको आपने राइट टू लेफ्ट में इससे इस साइड पे देखना है। सो यहाँ पे ज़ीरो नहीं था तो ये तीन का सेट, ये ज़ीरो वन था तो यहाँ पे मैंने ज़ीरो लगा दिया, क्योंकि जब भी decimal में आप नंबर्स के बाद ज़ीरो लगाते हैं तो उसकी कोई वैल्यू नहीं होती, क्योंकि आपके पास decimal के बाद कितने पॉइंट्स होते हैं ये आपको नहीं पता होता। सो इस वजह से हम ज़ीरो लगा सकते हैं। सो octal टेबल को ही यूज़ करते हुए वन वन ज़ीरो किस रो में है, सिक्स में, ज़ीरो वन ज़ीरो टू में और वन वन ज़ीरो सिक्स रो में, point one zero one five zero one zero two row में है। नेक्स्ट है हमारे पास conversion from octal to binary. अब इसमें आप क्या करेंगे, octal to binary जाना है तो आप देखें सेम टेबल यूज करेंगे octal वाला ही, सिक्स सेवन यहाँ पे एट है, इसको binary में कन्वर्ट करना है। सो आप इसको कैसे कन्वर्ट करेंगे, सिक्स सेवन को, यहाँ पे आपके पास सिक्स है, आप देख सकते हैं सिक्स, सिक्स क्या क्या वन वन जीरो, सो इसकी जगह पे आप लिख देंगे one one zero. Seven, seven के आगे क्या है one one one, one one one, और ये क्या आएगा आपके पास, सॉरी binary में कन्वर्ट करना तो यहाँ पे टू आएगा। इसी तरह ही अगर आपके पास six seven point three two तो सिक्स के नंबर, then seven point three के आगे वाले नंबर और then to के आगे वाले नंबर, ये आ जाएंगे। थोड़ा सा डिफरेंट है hexadecimal का टेबल, तो उसको देखते हैं, ये बड़ा इंपॉर्टेंट टेबल है हमारा, conversion from binary to hexadecimal. अब हम देखते हैं hexadecimal में कितने नंबर होते हैं, सिक्सटीन। सो सिक्सटीन को हम लिख सकते हैं two raise to power four. अब इसमें hexadecimal में हमारे पास फोर कॉलम्स बनेंगे और सिक्सटीन रोज बनेंगी। अब ये कैसे हम बनाएंगे टेबल कि सिक्सटीन को टू पे डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा आपके पास एट, तो पहले eight zero then eight one, फिर आप एट को टू पे डिवाइड करेंगे फोर आएगा तो आपने four zero four one then four zero four one, फिर फोर को टू पे डिवाइड किया तो क्या आया two, then two time zero two time one two time zero two time one, ये इसी तरह सारा। और इसी तरह आप जब टू को टू पे डिवाइड किया तो वन आया, एक दफ़ा जीरो, फिर one zero one zero one, ये सारा टेबल आपने कंप्लीट कर लिया। अब आप देखें यहाँ पे टू की पावर फोर है तो हम ये फोर का पेयर बनाएंगे, फोर ये नंबर फोर ये नंबर, जितनी टू की पावर होगी उतना ही हम पेयर बनाएंगे। सो जीरो वन वन जीरो कहाँ पे आपके पास आ रहा है, zero one one zero D के आगे, sorry zero one one zero six के आगे, जीरो वन वन जीरो, तो यहाँ पे आगे इसकी जगह पे six one one zero one वन वन ज़ीरो वन उस कहाँ पे है डी, तो उसकी जगह पे डी आएगा। कभी भी इसको आपने ऐसे नहीं लिखना थर्टीन, वरना आपका क्वेश्चन रॉन्ग हो जाएगा। इसी तरह जब हम इसको लिखेंगे वन वन ज़ीरो वन या मीन decimal पॉइंट फॉर्म में, इसके भी इस तरह करना, decimal से राइट साइड पे पेयर बना लेने हैं फोर फोर के, और राइट साइड पे भी फोर फोर के पेयर बना लेने हैं। देन इसी टेबल को यूज करते हुए हमने लिखना है वन वन ज़ीरो वन किसके इक्वल है, डी के equal. Then one zero one one zero आपके पास क्या है, six. Then one one zero one भी आपके पास क्या है, डी। सो ये आपने लिख लिया और आपने hexadecimal में कन्वर्ट करना था, सो यहाँ पे आ गया सिक्सटीन। अगर हमने hexa to binary जाना हो या decimal तो कैसे आएगा, ई एफ टू सिक्सटीन है तो ई की जगह पे जो नंबर है वो लिख देंगे, देन एफ की जगह पे जो नंबर है वो लिख देंगे, देन टू की जगह पे जो नंबर है वो लिख देंगे, ठीक है। और इसके बाद binary में कन्वर्ट करना है तो यहाँ पे टू आ जाएगा। इस तरह अगर पॉइंट में है तो एफ की जगह पे एफ वाले नंबर, टू की जगह पे टू वाले नंबर, पॉइंट डी की जगह पे डी वाले नंबर, और ये आ गया आपके पास टू। नेक्स्ट है हमारे पास conversion from octal to hexa, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे आपके पास क्या है, octal to hexa, तो इसमें आपको टू टेबल रिक्वायर होंगे, एक ऑक्टा का और एक हेक्सा का। कैसे बनाना है ये आप लोगों ने सीख लिया है, इसको आप लोग खुद भी प्रैक्टिस इसकी कर सकते हैं। अब टू सिक्स एट octal है, इसको हेक्सा में कन्वर्ट करना, मीन octal है तो हेक्सा में कन्वर्ट करना है। अब आप देख सकते हैं टू, जब भी आपने octal टू hexa convert करना है तो उसके लिए आपने एक मेथड रखना है, थ्री Steps आपके होंगे। सबसे पहले आप octal को binary में कन्वर्ट करेंगे और binary के बाद उसको हेक्सा में कन्वर्ट करेंगे। ये बड़ा इंपॉर्टेंट कन्वर्जन है ये वाली आपकी, और इसमें आपको कन्फ्यूजन भी हो सकती है, सो आपने इसकी जितनी प्रैक्टिस हो सके वो करनी है। सबसे पहले जब आप octal to binary जाएंगे तो आप लोग ये वाला टेबल यूज़ करेंगे, ठीक है। उसके बाद आप जब हेक्सा में जाएंगे तो आप ये टेबल यूज़ करेंगे। अब आप देख सकते हैं टू, टू के आगे क्या है, ज़ीरो वन ज़ीरो, सो आपने लिख लिया ज़ीरो वन ज़ीरो। नेक्स्ट है सिक्स, सिक्स के आगे one one zero, one one zero, ठीक है। अब आपने जब यहाँ से हेक्सा में जाना तो आपको फोर फोर पेयर्स की ज़रूरत है, सो इसके फोर ये बन गए और आगे फोर बनाने, उसी तरह ही ज़ीरो ज़ीरो ले लेंगे स्टार्ट में। So zero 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 one one के सामने है और zero one one zero six के सामने है, सो ये आपके पास आ गया। इसी तरह ही अगर आपके पास ये तो आपके पास हो गया ये टेबल। नेक्स्ट अगर आप हेक्सा टू ऑक्टा कन्वर्ट करना चाहें तो उसमें आपने सबसे पहले हेक्सा को binary में लेके जाना और उसके बाद ऑक्टा में लेके आना है। मीन पहले हेक्सा वाला टेबल यूज करेंगे देन ऑक्टा वाला। देखें ए ई है तो पहले आप हेक्सा वाले टेबल के ए के सामने वाले फोर आ जाएंगे और ई के सामने वाले फोर, ये binary में। अब फिर इसको आप क्या है ऑक्टा में कन्वर्ट करेंगे तो ऑक्टा वाला टेबल आएगा, थ्री थ्री वाले सेट बना लेने हैं आपने। फिर 101 के सामने 2, 011 के सामने 5 और 110 के सामने 6 आ जाएगा। सो ये आपकी थी कन्वर्जन। इनकी जितनी प्रैक्टिस हो सकती है आपसे करें, ये बहुत इंपॉर्टेंट आपके क्वेश्चन हैं और ये टॉपिक भी आपका बहुत इंपॉर्टेंट है। Thank you.